नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सतीश कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, युद्ध कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि इस युद्ध से पैसा भी कमाया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे देश ऐसे हैं जो कि देखिए इन युद्ध के दौरान अपने हथियार बेचकर उनसे पैसे कमाते हैं। तो दोस्तों, जो इन्वेस्टर लोग होते हैं वो भी देखिए इन युद्ध का फायदा उठा सकते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे कि भारत सरकार आत्मनिर्भर भारत के तहत डिफेंस इंडस्ट्री को काफ़ी बढ़ावा दे रही है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले डिफेंस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई चार कंपनियों को, जिसमें होगी हमारी Hindustan aeronautics limited, Bharat dynamics, Bharat electronics और सोलर इंडस्ट्रीज। दोस्तों, इन चारों कंपनियों को हम डिफरेंट पैरामीटर पे कंपेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस वीडियो का सजेशन हमें दिया था विजन क्लासेस नाम के एक हमारे सब्सक्राइबर ने। तो सबसे पहले तो आपको काफ़ी thank you कि आपने हमें इतना अच्छा एक टॉपिक सजेस्ट किया है। इसके बाद इन सभी कंपनियों को हम डिफरेंट पैरामीटर पे कंपेयर करते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इन सभी कंपनियों की ऑर्डर बुक से। एच एल की ऑर्डर बुक वैल्यू इसमें पिचासी हजार करोड़ की है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स की सत्तावन हजार पाँच सौ सत्तर करोड़, सोलर इंडस्ट्री की दो हजार उनचास करोड़ की है और वहीं पे भारत डायनामिक्स की कुछ बारह हजार करोड़ रुपए की है। इसके बाद हम देखते हैं इन कंपनियों की मार्केट कैप और इनके पिछले बारह महीने की सेल्स कितनी रही है। तो एच एल की मार्केट कैप इस समय तिरानवे हजार करोड़ की है, वहीं पे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स की अठहत्तर हजार दो सौ अट्ठासी करोड़, सोलर इंडस्ट्री की छत्तीस हजार करोड़ की मार्केट कैप है और वहीं पे भारत डायनामिक्स की मार्केट कैप सत्रह हजार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए की है। पिछले बारह महीने की सेल्स एच एल की है छब्बीस हजार दो सौ बीस करोड़, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स की सत्रह हजार एक सौ चवालीस करोड़, सोलर इंडस्ट्री की सेल्स रही है पचपन सौ सत्रह करोड़ की और भारत डायनामिक्स की रही चौंतीस सौ पंद्रह करोड़ की। इसके बाद हम देखते हैं अगर आपको इन कंपनियों में एक रुपया कमाना है तो आप इन कंपनियों के एडवांस में कितने रुपए दोगे। तो एच एल का इसमें प्राइस टू अर्निंग रेशियो पंद्रह पॉइंट नौ, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का अट्ठाईस पॉइंट पाँच, सोलर इंडस्ट्री का फिफ्टी नाइन और वहीं पे बी डी एल का इस समय है ट्वेंटी एट पॉइंट सेवन। तो यहाँ पे देखिए सबसे अच्छा एच एल का है तो उसे हम देते हैं पूरे चार नंबर। बी ई एल को मिलते हैं यहाँ पे तीन नंबर, सोलर इंडस्ट्री को मिलता है एक और वहीं पे बी डी एल को मिलते हैं दो पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं ईवी बाय इबिटा। तो एच एल का ईवी बाय इबिटा है इसमें टेन पॉइंट टू, बी ई एल का है उन्नीस पॉइंट दो, सोलर का थर्टी फाइव पॉइंट नाइन और वहीं पे बी डी एल का है इस समय पे सोलह पॉइंट एक का। तो नंबर देते हैं एच एल को चार, बी ई एल को दो, सोलर को एक और बी डी एल को मिलते हैं पूरे तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं प्राइस टू बुक वैल्यू, यानी कि कंपनी के शेयर का भाव अपनी बुक वैल्यू के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे इसमें ट्रेड कर रहा है। तो ये भी देखिए जितना रेशो कम होगा उतना अच्छा माना जाएगा। एच एल के केस में फोर पॉइंट फोर नाइन, बी ई एल के केस में सिक्स, सोलर इंडस्ट्री के अंदर है सोलह पॉइंट छः, काफी महंगा है इस समय, और वहीं बी डी एल के अंदर है फाइव पॉइंट सिक्स थ्री। नंबर मिलते हैं एच एल को चार, बी एल को दो, सोलर को एक और बी डी एल को मिलते हैं पूरे तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं प्राइस टू सेल्स रेशियो, यानी कि इन कंपनियों के शेयर का भाव इनकी सेल्स के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे इस समय ट्रेड कर रहा है। तो एच एल का प्राइस टू सेल्स रेशियो है थ्री पॉइंट फाइव फाइव, BEL का है 4.58, सोलर इंडस्ट्री का है 6.6 और वहीं BDL का इसे 5.17 नंबर मिलते हैं। चार नंबर HAL को, BEL को तीन, सोलर को एक और वहीं BDL को मिलते हैं दो पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि इन कंपनियों के अंदर जिन शेयर होल्डर ने पैसा लगाया था बदले में अब ये कंपनियां अपने शेयर होल्डर को कितना पैसा वापस दे रही हैं। तो ये नंबर देखिए परसेंटेज में, और जितना ज़्यादा बड़ा नंबर उतना अच्छा। तो HAL के केस में 29.3 काफ़ी अच्छा है, BEL के अंदर 20.5, सोलर इंडस्ट्री के अंदर 25.3 और वहीं BDL के अंदर है 18.3। तो नंबर मिलते हैं HAL को चार, BEL को दो, सोलर को तीन और वहीं BDL को सबसे कम एक नंबर। इसके बाद अब देखते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, यानी कि इन कंपनियों ने अब जहां भी कोई इन्वेस्टमेंट की है वहां से ये कंपनियां कितना रिटर्न जनरेट कर पाती हैं। तो HAL के केस के अंदर है यहाँ पर 30.5, BEL के अंदर है 27.1, सोलर के अंदर है 25.4 और वहीं BDL के अंदर है 26.1। नंबर देते हैं HAL को चार, BEL को तीन, सोलर को मिलते हैं एक और वहीं पे BDL को मिलते हैं दो पॉइंट। इसके बाद देखते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो। तो डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए एक से नीचे जितना कम होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो यहाँ पे HAL के अंदर जीरो है, BEL के अंदर जीरो है, सोलर के अंदर 0.11 है, ये भी ठीक है, और वहीं BDL के अंदर भी ये जीरो है। तो हम यहाँ पे नंबर देते हैं सभी कंपनियों को चार चार, केवल सोलर को यहाँ पे मिले हैं तीन नंबर। इसके बाद हम चेक करते हैं कि आपको किस कंपनी के अंदर अच्छा डिविडेंड मिलेगा। तो HAL का डिविडेंड यील्ड है 1.8, काफी अच्छा है, BEL का 1.42, सोलर इंडस्ट्री का 0.18 और वहीं BDL का है 0.85। तो सबसे अच्छा HAL का यहाँ पे चार नंबर मिलते हैं उन्हें, BEL को मिलते हैं तीन, सोलर को एक और वहीं BDL को मिलते हैं दो पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं कि इन कंपनियों के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग कितनी है, FIDS का स्टेक कितना है और कितने म्यूचुअल फंड ने इन कंपनियों को अपने पोर्टफोलियो के अंदर शामिल किया है। तो प्रमोटर का स्टेक HAL के अंदर 75.15%, BEL के अंदर है 51.14, सोलर के अंदर है 73.15 और वहीं BDL के अंदर 74.93%। FIDS के स्टेक की बात करें तो HAL के अंदर 20.33%, BEL के अंदर है 42.99% और वहीं सोलर इंडस्ट्री के अंदर 21.24 और वहीं BDL के अंदर है 15.88 का। म्यूचुअल फंड की बात करें तो HAL को अभी तक 128 स्कीम्स ने शामिल किया है, वहीं पे BEL को अभी तक 212 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने शामिल किया है, सोलर इंडस्ट्री को लगभग 20 ने और वहीं BDL को 12 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया है। इसके बाद हम चेक करते हैं कई इन कंपनियों के प्रमोटर ने अपने शेयर को गिरवी रख के मार्केट से पैसा तो नहीं उठाया है। प्लेजिंग देखिए सभी के अंदर जीरो जीरो परसेंट है, तो सभी को यहाँ पर इक्वल नंबर मिलते हैं चार चार नंबर। इसके बाद हम देखते हैं कि अगर आपने चार साल और नौ महीने पहले पैसा लगाया होता HAL के अंदर, यानी कि एक लाख रुपए, तो आपकी कितनी अमाउंट होती। तो HAL के अंदर आपके एक लाख की कीमत होती है दो लाख चौवालीस हजार रुपये। वहीं पे BEL के अंदर आपके बनते पाँच साल के अंदर कुछ दो लाख रुपए, और वही सोलर इंडस्ट्री के अंदर चार साल के अंदर आपके बनते चार लाख रुपए, और वही भारत डायनामिक्स के अंदर आपके बनते चार साल नौ महीने के अंदर कुछ दो लाख पचास हजार रुपये। तो देखिए रिटर्न के मामले में मेरे ख्याल से सोलर इंडस्ट्री सबसे बेहतर रहा है। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा फाइनल स्कोर क्या है। तो दोस्तों फोर्थ रैंक वाले को मिले सोलह पॉइंट, उसका नाम है सोलर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इसके बाद थर्ड रैंक वाले को मिले तेईस पॉइंट, नाम है बीडीएल, और वही सेकंड रैंक वाले को छब्बीस पॉइंट, नाम है बीईएल, और दोस्तों टॉप रहा हमारा एचएएल जिसे मिला है छत्तीस पॉइंट। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज का कंपैरिजन वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई और सुझाव है तो वो भी आप हमें बता सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना ताकि ये वीडियो और भी नए लोगों तक पहुंचे। तो दोस्तों अब मैं आपका दोस्त सतीश कुमार मिलता हूं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।